अस्सलाम वालेकुम आज की मेरी रेसिपी है Tiramisu रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें प्लीज़।
तीन अंडे की जर्दी ले लेंगे और सफ़ेदी अलग कर देंगे। एक कप चीनी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेना है।
दोनों अच्छे से मिक्स हो जाएं।
पानी बॉईल कर लेंगे और फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और बर्तन पानी से बिल्कुल टच ना हो और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे ताकि चीनी अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए इसके अंदर। और ये देखें चीनी अच्छे से मिक्स हो चुकी है।
अब एक बोल में ले लेंगे one and half cup whipping cream और आधी चम्मच लेंगे वनीला एसेंस।
उसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे और इसे थिक फॉर्म में बना लेना है। इतना ब्लेंड है कि इस तरह से थिक हो जाए क्रीम आपकी।
तीन से चार मिनट तक अच्छे से ब्लेंड करना है और ये देखिए व्हिपिंग क्रीम रेडी है।
अब जो हमने अंडे और चीनी का मिक्सचर बनाया था उसमें हम क्रीम चीज़ ऐड करेंगे। क्रीम चीज़ मैंने ऐड किया है आधा कप और आधी चम्मच ऐड करेंगे वनीला एसेंस। इसे भी अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे और जो हमने व्हिपिंग क्रीम है उसमें ऐड कर देंगे इसको। अच्छे से दोनों को मिक्स कर लेंगे। और अच्छे से दोनों चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। अब गर्म पानी में दो चम्मच कॉफ़ी ऐड करेंगे। ज़्यादा गर्म पानी ना हो, नीम गर्म हो बस। और कॉफ़ी को अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे।
और अब असेंबलिंग कर लेंगे। केक रस्क यूज़ किया आप कोई से भी कर लें।
और कॉफ़ी में डिप करके इसको एक एक करके रखते जाएंगे। सारे केक रस्क रख के अब इसके ऊपर व्हिपिंग क्रीम जो हमने रेडी की है वो अच्छे से अच्छे से इसके ऊपर लगा लेंगे। अच्छे से इसे अप्लाई कर दें चारों तरफ। अब दोबारा से केक रस्क डिप करेंगे और सेकंड लेयर रेडी कर लेंगे। और व्हिपिंग क्रीम ऊपर से लगा लेंगे।
और बस आखिर में अच्छे से कोको पाउडर डस्ट कर लेंगे। और बस रेडी है हमारा बहुत ही मज़ेदार तिरामिसू। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आप केक भूल जाएंगे और इस बार बार इस रेसिपी को आप ट्राई करेंगे। ये बहुत ही इजी और सिंपल है, इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और अब इसे कट करके दिखाऊंगी ये दिखने में कैसा है और टेस्ट में और ही ज़्यादा मज़े का है। और ये ज़्यादा मुश्किल रेसिपी भी नहीं है, बहुत ही इजी बन जाती है। और ये देखें तिरामिसू अंदर से बहुत ही मज़ेदार और सॉफ्ट लग रहा है और ये टेस्ट में और ज़्यादा अच्छा है। इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Thank you so much for watching.